gst gst आया, अपने साथ बहुत सारी समस्याएं लेके आया। समस्या सबसे बड़ी यही थी कि समझ में नहीं आ रहा था। आज कौन तारीख? चा, चार जुलाई हो गई है। आज चार जुलाई को जब तक लोगों को थोड़ा बहुत समझ में आया है कितने टैक्स स्लैब हैं, कितना क्या है, उसके बाद लोगों ने सोशल मीडिया पर कुछ अफवाहें फैला दी इसके बारे में। तो gst पहले से बड़ी मुश्किल से समझ में आ रहा था, अब अफवाहें आई हैं। अफवाहें इतनी ज़्यादा हो गई कि वित्त मंत्रालय के जो रेवेन्यू सेक्रेटरी हैं हसमुख अधिया, नाम हसमुख है, प्रवृत्ति नहीं बता रहे हैं, उनको आना पड़ा और बताना पड़ा कि क्या मार्केट में फैलाया जा रहा है और क्या असलियत है। तो पहली चीज़ जो हेडिंग आप पढ़ के आए हैं, gst की अफवाहें बता रहे हैं, सबसे पहला ये कि लोगों को लग रहा है कि सारे बिल और इनवॉइस जो हैं वो कंप्यूटर या इंटरनेट की मदद से ही बनाने पड़ेंगे। हसमुख अधिया जी बता रहे हैं ऐसा कुछ नहीं है, आप हाथ से लिखे बिल भी बनाएंगे वो भी मान्य होंगे, उनको जब आप रिटर्न में दाखिल करेंगे तब भी वो माने जाएंगे। दूसरी चीज़ बताई कि gst के तहत बिजनेस करने के लिए अब लोगों को हर समय इंटरनेट की ज़रूरत होगी। उनको लग रहा है कि ये कोई नया सिस्टम आया है, इसमें हमेशा आपको इंटरनेट चाहिए, ये भी नहीं है। आपको इंटरनेट सिर्फ एक बार तब चाहिए होगा जब महीने के आखिरी में एक बार आप इंटरनेट रिटर्न दाखिल करेंगे। अब उस समय तो चाहिए ही होगा ना, मतलब समझते हैं। तीसरा ये था कि, कि कोई व्यापारी है मान लीजिए, उसके पास प्रोविजनल आईडी है, लेकिन बिजनेस के लिए वो फाइनल आईडी का इंतजार कर रहा है, तो अब वो क्या करे? तो अब इसकी सच्चाई ये है कि आपकी जो प्रोविजनल आईडी है उस पर जो आपका फाइनल जीएसटीआईएन नंबर होगा वही आपका फाइनल आईडी में लिखा जाएगा। तो अभी चाहे आप प्रोविजनल आईडी से बिजनेस करिए चाहे फाइनल आईडी से करिए, नंबर एक रहेगा, बिजनेस करते रहिए। एक और मिथ ये था कि पिछले कारोबार को छूट मिली हुई थी। पिछला कारोबार मान लीजिए हम बाल्टी का कर रहे थे, अभी हमने टब का कारोबार शुरू किया, तब उसमें क्या होगा? तो इसमें बताया जा रहा है कि आप तब भी अपना बिजनेस जारी रख सकते हैं, क्योंकि अपने नए बिजनेस के रजिस्ट्रेशन के लिए आपको 30 दिन का टाइम मिलेगा। 30 दिन यानी कि 30 जुलाई तक का। तो अभी तक आप बाल्टी बेच रहे थे, कोई दिक्कत नहीं, आप टब बेचते रहिए, 30 तारीख तक रजिस्ट्रेशन करा लीजिएगा। एक और मिथ ये था कि महीने में 3 बार रिटर्न फाइल करना पड़ेगा। अब ये वाकई में सिरदर्द था। किसी व्यापारी से आप ये कहो कि हर 10वें दिन गल्ले से उठ के 1 घंटा उसमें रिटर्न में लगाना है, भाई सबका मूड खराब होगा। तो इसकी लेकिन सच्चाई कुछ और है। ये ऐसा नहीं है कि आपको महीने में 3 बार रिटर्न फाइल करना होगा। इसमें सच्चाई ये है कि रिटर्न एक बार फाइल करना है, उसके 3 हिस्से हैं। 3 हिस्से क्या है कि पहला हिस्सा डीलर को भरना पड़ेगा, डीलर मतलब व्यापारी, जो भी जिस चीज का बिजनेस कर रहा है उसको भरना पड़ेगा। बाकी दोनों कंप्यूटर अपने आप ले लेगा, उसमें व्यापारी को कुछ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक और ये था कि रिटर्न दाखिल करते समय छोटे डीलर्स को हर इनवॉइस की जानकारी देनी होगी। अब बताओ कि अगर आपकी दुकान से कोई 50 रुपए का कुछ सामान खरीद के ले गया है, उसकी भी आपको जानकारी देनी, 5000 का ले गया उसकी भी देनी है, और 5 लाख का ले गया तब भी देनी है। तो 5000 5 लाख वाले तो ज़्यादा दिक्कत नहीं करते हैं, ठीक है बाबा बनाया था 5 लाख का, जो आदमी कुछ खरीदेगा वो आपसे बिल लेकर जाएगा ही जाएगा, लेकिन 500 वाले में तो दिक्कत होगी ना। लेकिन ऐसा नहीं है, जो लोग रिटेल बिजनेस कर रहे हैं यानी business to consumer B to C, उनको हर एक बिल की जानकारी देनी होगी। जो छोटे व्यापारी हैं उनको एक एक बिल की, छोटे छोटे बिलों की जानकारी नहीं देनी होगी।
और सबसे आखिरी मिथ ये था कि पहले वैट दरें थी, उसके बाद gst आया, तो अब इसमें ऐसा लग रहा है कि पैसा ज़्यादा मांगा जा रहा है, पैसा ज़्यादा लोगों से लिया जा रहा है, जबकि हसमुख अधिया जी बता रहे हैं कि ऐसा नहीं है। पहले क्या होता था कि पहले वैट लगता था, एक्साइज ड्यूटी होती थी, तो दूसरे जो कई टैक्स होते थे अलग-अलग छोटे-छोटे, वो सारे एक में कर दिए जाते थे, तो वो एक दिखता था, लग रहा था कि सौ रुपए की कोई चीज़ खरीदी उसमें बीस रुपए दिए, लेकिन वो बीस रुपए एक टैक्स नहीं होता था, वो बीस रुपए उसमें अब पंद्रह किसी और चीज़ का जाना है, एक किसी और चीज़ का जाना है, दो किसी और चीज़ का जाना है, ये होता था। अब सबको gst में एक में शामिल कर दिया गया है, सारे जुड़ गए हैं, तब वो ज़्यादा लग रहा है। तो ये तो थे सात मिथ जिनके बारे में हसमुख अधिया जी ने बताया। एक दिक्कत और सबसे बड़ी थी कि लोग ये कहने लगे कि gst में जो सोशल मीडिया पर एक मैसेज सर्कुलेट हो रहा था जिसमें ये कहा गया कि हाँ, आप अगर क्रेडिट कार्ड से अपने बिल पेमेंट करते हैं तो आपको gst दो बार देना पड़ेगा। अब जाहिर सी बात है कि यहाँ मेट्रो सिटी में या कई ढेर सारे शहरों में लोग डेबिट कार्ड से, क्रेडिट कार्ड से अपने बिजली का बिल या प्रीपेड पोस्टपेड बिल इस तरह का पे करते हैं। अगर आप क्रेडिट कार्ड से कर रहे हैं तो आपको gst दो बार देना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। कुछ बिलों में अधिया का ये कहना है कि ऐसे मैसेज ना फैलाएं, हम भी आपसे यही कहेंगे ऐसे मैसेज ना फैलाएं। इसकी, इसकी, इसका एक दूसरा हिस्सा ये है कि कुछ लोग अभी जो सोशल मीडिया पर लोग कहीं जाते हैं, कुछ खरीदते हैं, उसके बाद बिल फेसबुक पर डालते हैं कि ये देखिए मैंने इतना सामान खरीदा था, इसकी इतनी कीमत थी, इस पर इतना gst लगा। उसमें दो चीज़ें अलग-अलग लिख के आ रही हैं, एक सेंट्रल गवर्नमेंट का gst लिख के आ रहा है, एक स्टेट गवर्नमेंट का gst लिख के आ रहा है। gst जो दो अलग-अलग लिखे जा रहे हैं वो दो gst या दोगुना gst नहीं है, वो अलग-अलग सरकारों का gst है। क्योंकि अभी तक जो टैक्स लग रहा था उसमें से केंद्र सरकार का भी हिस्सा था, राज्य सरकार का भी हिस्सा था, तो अभी जो gst है उसमें से भी तो दोनों को टैक्स मिलेगा ना। और इसीलिए केंद्र सरकार ने ये कहा है कि अगर राज्य सरकारों को अगले पाँच साल तक कोई नुकसान होता है gst से, कि अभी तक आपको बहुत सारा टैक्स मिल रहा था, gst के आने की वजह से टैक्स कम हो गया आपका, तो अब उसमें पाँच साल तक केंद्र सरकार उसकी भरपाई करेगी। तीन साल तक सौ परसेंट अगर जितना भी घाटा हुआ है उसका सौ, उसका सौ परसेंट केंद्र सरकार भरेगी, चौथे साल पचहत्तर परसेंट भरेगी और पांचवें साल पचास परसेंट। उसके बाद ये होगा कि भैया अपना अपना देख लो। तो ये थे gst से जुड़े मिथ, एक अफवाह जो हमने आपको बताई, उसकी सच्चाई बता दी। आप इसके हिसाब से बिजनेस कर रहे हैं, बिजनेस जारी रखिए, ग्राहकी कर रहे हैं, ग्राहकी जारी रखिए। बाकी अगली बार में जय हो।